हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो सभी? आशा करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों, उत्तराखंड के अभ्यर्थी हैं और गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और उत्तराखंड में ही सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं, तो आपके लिए आज की वीडियो काफ़ी मोस्ट इम्पॉर्टेंट होने वाली है। तो दोस्तों, जैसे कि आपने न्यूज़पेपर में सुना होगा कि 1550 पदों पर जल्द नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा, वो भी police constable में। तो ऐसे में सभी अभ्यर्थी का यही प्रश्न है कि कब तक ये विज्ञप्ति जारी की जाएगी पंद्रह सौ पचास पदों पर और कब वो इसके लिए प्रिपेयर हों। तो कम से कम मान के चलिए एक दो महीने यानी अगस्त तक आपको ये नोटिफिकेशन मिल सकता है इसकी विज्ञप्ति का। तो विज्ञप्ति आएगी आएगी एक दिन आएगी, परंतु आपका यहाँ पे तैयारी होना बहुत ज़रूरी है। तो ऐसे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आपको कौन-कौन सी बुक यहाँ पे पढ़नी होंगी। ये मैं अपनी तरफ से सजेस्ट करूँगा जो कि आपके पूरे सिलेबस को कवर कर देगा। ठीक है, पूरे सिलेबस को ये कवर करने वाला है। आप सभी लोग जानते हैं, यदि आप तैयारी करने वाले बंदे हैं तो आपको सभी पता है कि इसमें हिंदी पूछी जाती है ट्वेंटी मार्क्स की, ट्वेंटी मार्क्स की हिंदी होती है। उसके बाद जीएस जो होता है आपका चालीस मार्क्स का होता है, इसी में ही आपका करंट अफेयर पूछा जाता है। साथ ही आपका जो, अ, उत्तराखंड का जो जीएस है वो भी आपका चालीस मार्क्स का होता है। अ, इसमें आपकी भी, अ, इसमें भी आपकी करंट रहती है और जो जीएस होती है इसमें आपका कंप्यूटर से संबंधित नॉलेज भी होता है और रीजनिंग वगैरह भी होता है। टोटल मिला के आपका हंड्रेड मार्क्स का ये पेपर बनता है। ठीक है, police constable के बारे में जो मैं आपको बुक सजेस्ट करूंगा, सबसे पहले बुक आपको मैं उत्तराखंड की रिगार्डिंग बात करूं तो उत्तराखंड की रिगार्डिंग सबसे बेसिक बुक मैं आपको सजेस्ट करूंगा परीक्षा वाणी। इसके बारे में हर कोई जानता है, परीक्षा वाणी। ठीक है, परीक्षा वाणी आप परचेज कर लें, नवीनतम रिसेंटली जो अपडेटेड हो उस वाले बुक को परचेज कर लें। ठीक है, उसके वन बाय वन चैप्टर को पढ़ें। सबसे पहला चैप्टर आपको नहीं पढ़ना है, स्किप करना है, क्योंकि उसमें वन लाइनर जीके होते हैं। वन लाइनर जीके आपको तब पढ़ना है जब आपने 22 चैप्टर्स हैं, इसमें 22 चैप्टर्स हैं। सबसे पहले चैप्टर को आपने स्किप करना है, पहले आपको 2 से स्टार्ट करना है और 2 से लेकर 22 तक पूरी चैप्टर को वन बाय वन पढ़ लेना है और उसके बाद नोट्स अपने हिसाब से बना लेने हैं। अगला आपका जो यहाँ पे बुक बताऊंगा उत्तराखंड के इतिहास के बारे में, तो वह है अजय रावत की एक बुक आती है। अजय रावत की बुक आप परचेज कर लें, इसमें आपको उत्तराखंड के समस्त इतिहास के बारे में बताया जाता है। इसमें आप इसके नोट्स बना लीजिएगा ज़रूर, क्योंकि इसमें विस्तृत जानकारी दी गई है, पूरी जानकारी दी गई है। आपको नोट्स में शॉर्ट शॉर्ट यहाँ पर नोट्स बना लेने हैं और टाइम टू टाइम उनका रिवीजन करते रहना है। अगला आता है आपका Windsor year book. Windsor year book आपका मोस्ट इम्पॉर्टेंट बुक है, मैं बता दूं, क्योंकि इससे करंट से क्वेश्चन बनते हैं उत्तराखंड के करंट के रिगार्डिंग, ठीक है। तो तीन बुक आपके लिए मेन है, इम्पोर्टेंट है, ठीक है। अगला जो है आपका जो बुक रहने वाला है दोस्तों, वो हम बात करेंगे हिंदी की। हिंदी के लिए एक ही बात करूंगा कि आप लूसेंट की बुक परचेज कर लीजिए। लूसेंट आपके लिए बेस्ट है, इससे बाहर कुछ भी क्वेश्चन नहीं बनने वाला है। साथ ही अब एक एनसीईआरटी व्याकरण आती है, वो भी आप परचेज कर लें यदि आप बेटर तैयारी करना चाहते हैं। एनसीईआरटी व्याकरण की आती है तो इससे एनसीईआरटी से संबंधित क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, चाहे आप कोई भी बड़े लेवल या फिर छोटे लेवल का एग्जाम देना, चाहे वो चाहे वो सेंट्रल हो या फिर स्टेट हो, एनसीईआरटी के रिगार्डिंग क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। तो एनसीईआरटी व्याकरण और लूसेंट आप परचेज कर लें हिंदी के लिए। अगला जो इसमें आपका टॉपिक होता है वो जीएस का होता है, जिसमें जीएस में आपसे पूछा क्या जाता है। जीएस में हिस्ट्री तो रहती रहती है, ठीक है, हिस्ट्री रहती है, इकोनॉमिक्स रहती है, इकोनॉमिक्स के बाद पॉलिटिकल रहती है, ठीक है, पॉलिटिकल के बाद आपका क्या रहता है, जियोग्राफी रहती है। तो ये चार आपके क्या रहते हैं यहाँ पे चैप्टर रहते हैं। तो इनको कवर करने के लिए सबसे पहली बात बताऊँ, इनको कवर आपको किस तरह से करना है। सबसे पहले आपको स्कूली लेवल का ज्ञान चेक करने के लिए जो आयोग होता है वो इस टाइप का क्वेश्चन बनाता है। तो उस उस type NCERT based question को सॉल्व करने के लिए मैं बता दूं आपको कि महेश बर्णवाल की एक बुक आती है, महेश बर्तवाल की बुक आती है, वो आप परचेज कर लीजिए। ये एनसीईआरटी सार होता है, एनसीईआरटी सार महेश बर्णवाल जी की होती है, उसमें राइटर हैं आपके महेश बर्णवाल। तो ये आप परचेज कर लें, इनसे एनसीईआरटी सार आप क्लियर कर सकते हैं। इससे आपका स्कूली लेवल का ज्ञान चेक किया जाता है। अगला, यदि आप प्रतियोगी परीक्षाओं का परिचय देखना चाहते हैं, परिचय कराने वाला जो होता है वो होता है आपका लूसेंट, लूसेंट, ठीक है, लूसेंट। उसके बाद लूसेंट, ये तो आपका एक जनरल लूसेंट हो गया। एक आता है Lucent objective. Three book suggest करूंगा इसके लिए। तो सबसे पहले लूसेंट जो जनरल होता ही होता है। उसके बाद लूसेंट ऑब्जेक्टिव बहुत कम लोगों के पास होता है। तो इसको पढ़ने का तरीका क्या है, पहले आप इस लूसेंट का एक एक चैप्टर का नोट्स बना लें, उसके बाद नोट्स क्लियर हो जाने के बाद आप लूसेंट ऑब्जेक्टिव बुक का क्या करेंगे, ऑब्जेक्टिव बुक से उसकी क्या करेंगे, एमसीक्यू लगाएंगे, पेंसिल से टिक करेंगे कि आपका राइट आंसर हो रहा है नहीं हो रहा, उसके बाद उसे इरेजर से मिटा देंगे। इस तरह से आपको रिवीजन करते ही रहना है इस लूसेंट ऑब्जेक्टिव से। अगला जो बुक है आपकी वो है आप उत्तराखंड आप कवर कर लेंगे, उत्तराखंड के बाद आप हिंदी भी कवर कर लेंगे, हिंदी के बाद आप जीएस वाला सेशन भी क्लियर कर लेंगे। अगला आता है रीजनिंग के लिए, ठीक है। रीजनिंग के लिए आप किसी भी यूट्यूब चैनल को यूट्यूब चैनल को ले सकते हैं, जैसे कि खान सर हैं, खान सर की खान सर के जो हैं आप पेड कोर्स ले सकते हैं। उनका एक ऐप है खान सर रिसर्च इंस्टीट्यूट, आप सर्च करेंगे जब प्ले स्टोर पर तो आपको दिख जाएगा, उसे आप डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ पे वो वहाँ पे जो कोर्स होते हैं काफ़ी लो अमाउंट में होते हैं, तो वहाँ से आप कोर्स को परचेज कर सकते हैं। जैसे कि अभी एसएससी एमटीएस के पद निकले हैं, एमटीएस, ठीक है, एमटीएस में रीजनिंग पूछी जाती है, तो रीजनिंग का जो आप सेशन है तो वहाँ से आप पूरा कवर कर सकते हैं। केवल रीजनिंग पड़ेगा आपको, केवल यहाँ पे ये जो कोर्स मिलेगा एमटीएस का वो ढाई सौ चार सौ रुपये में मिलेगा, चार सौ पचास रुपये मिलेगा, तो आप इसे परचेज कर सकते हैं रीजनिंग के लिए ओनली, ठीक है। फिर उसके बाद कंप्यूटर की बात करो तो कंप्यूटर के लिए आप एक लूसेंट ऑब्जेक्टिव ले सकते हैं। इस तरह से आप तैयारी कर सकते हैं। और साथ ही करंट से संबंधित आप यदि क्वेश्चन आंसर देखना चाहते हैं तो कोई भी यूट्यूब चैनल आप सब्सक्राइब कर लीजिए और उसका पेड कोर्स ले सकते हैं। इस तरह से आप तैयारी कर सकते हैं दोस्तों। तो जल्द ही आपको पंद्रह से पचास मिनट पर नोटिफिकेशन मिल सकता है। जब भी नोटिफिकेशन आएगा तुरंत आपको जानकारी मिल जाएगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगली वीडियो में।